केसरिया राजपूत महिला क्लब की अध्यक्षा डॉक्टर विभा सिंह एवं आरोही सेवी संस्था के द्वारा लोकतंत्र को स्वस्थ और सुरक्षित बनाने के लिए महिलाओं को मतदान मैराथन कराई गई, जिसमें सभी उम्र की महिलाओं ने भाग लिया।
मतदान मैराथन में 300 से 400 की बड़ी तादाद में महिलाओं ने भाग लिया। सबसे पहले शपथ ली गई। केसरिया राजपूत क्लब की अध्यक्षा डॉक्टर विभा सिंह ने सभी महिलाओं को शपथ दिलाई कि 7 मई को होने वाले लोकसभा के मतदान में सभी महिलाएँ स्वयं एवं सारे परिवार को और अपने अगल बगल वालों के साथ अपने, अपने घर में कार्य करने वाले लोगों को मतदान बूथ तक ले जाएँगे और एक अच्छे स्वस्थ लोकतंत्र की स्थापना करेंगे। अपनी सरकार स्वयं अपने द्वार चुनेंगे। साथ ही साथ ही इस मैराथन का दूसरा उद्देश्य था कि यह भ्रम तोड़ना है कि पढ़े लिखे लोग मतदान नहीं करते हैं। इस भ्रम को गलत सिद्ध किया गया। भारी तादाद में महिलाएँ उपस्थित हुई। सुबह प्रातःकाल सबने मतदान करने की शपथ ली। इस कार्यक्रम में हर वर्ग की महिलाएँ उपस्थित थी। महाराष्ट्र मंडल, महेश्वरी मंडल, जैन समाज, महिला समाज, कुर्मी समाज, ब्राह्मण समाज, क्षत्रिय समाज और, और कई सारी समाज की महिलाएँ भी इसमें शामिल थीं।
नमस्कार, मैं डॉक्टर विभा सिंह, केसरिया राजपूत महिला समाज की अध्यक्षा, और हम सभी केसरिया राजपूत महिला समाज के महिलाओं ने ये सोचा कि समसामयिक जो अभी परिप्रेक्ष्य में, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो घटनाएँ हैं और सबसे बड़ी जो समस्या है वह है मतदान। भारत एक लोकतंत्र देश है और इसका लोकतंत्र विश्व में सर्वश्रेष्ठ है। हर जनता जो है इसमें लोकतंत्र के हवन में अपनी आहुति देती है मतदान करके। तो क्यों ना हम मतदान को जागरूक करने के लिए घर घर अपने आवाज़ को पहुंचाएँ। तो हमने सोचा कि हम सब महिलाएँ, अगर एक महिला जागरूक होगी तो पूरा परिवार जागरूक होगा। तो हम लोगों ने इसे थोड़ा रोचक बनाने के लिए मतदान को, इस मतदान को घर घर पहुंचाने की व्यवस्था को रोचक बनाने के लिए मतदान जागरूकता मैराथन रेस का आयोजन किया, जिसमें हमने 21 वर्ष लेकर के 80 वर्ष तक की महिलाओं को प्रोत्साहित किया और इसका लिए हमें खुद भी खूब मैराथन करना पड़ा। हमने durg bhilai समाज में जितने भी महिला संगठन हैं, चाहे वह अग्रवाल समाज हो, महेश्वरी समाज हो, जैन समाज हो या कायस्थ समाज हो, ब्राह्मण समाज हो, राजपूत समाज हो, कुर्मी समाज हो, सभी महिला संगठनों को, चाहे लायंस क्लब, इनरव्हील क्लब और जितने भी क्लब हैं, उन सबसे संपर्क स्थापित किया और सभी महिलाओं को अपने कार्यक्रमों के बारे में जागरूक कराया और बताया और किस प्रकार उन्हें इसमें मैराथन रेस में रजिस्ट्रेशन कराना है। बहुत तादाद में महिलाओं ने रजिस्ट्रेशन कराया। तभी हमें लग रहा था कि यह कार्यक्रम हमारा सफल होगा।
और जब हमने देखा कि प्रातःकालीन 21 तारीख की प्रातः को सुबह रविवार, हमने रविवार का समय लिया कि महिलाएँ पूर्णतः स्वतंत्र रहती हैं, अपने लिए कुछ समय निकाल सकती हैं, तो वो हमने देखा कि छः बजे सुबह सभी महिलाएँ उपस्थित हो गई। सभी महिलाएँ उपस्थित हो गई तो इसका जो सबसे छुपा हुआ उद्देश्य था वह था मतदान की शपथ। यह शपथ भी एक अनूठी और अनोखी शपथ थी। हमने जो वह शपथ ली वह यह थी कि मैं अपना अपना नाम लिया, खुद मतदान करूँगी और अपने परिवार के सभी सदस्यों को लेकर जाऊँगी और मेरे घर में काम करने वाली जो मेड है उसको और उसके परिवार को भी मतदान बूथ तक ले जा करके मतदान करवाएँगे। यह संकल्प लेकर के भारी संख्या में महिलाओं ने करतल ध्वनि से स्वागत किया और इस बात को उन्होंने सिरे से नकारा कि लोग कहते थे कि महिलाएँ और पढ़े लिखे लोग मतदान नहीं करते, तो महिलाओं ने सुबह छः बजे आकर के शपथ लेकर के अलग जला दिया और मैराथन रेस में भाग लेकर के कि हम महिलाएँ मतदान करने में सबसे आगे हैं, पहले मतदान फिर जलपान, पहले मतदान और फिर कोई और काम, इन सब नारों के साथ हमने अपना मैराथन शुरू किया और अपार भीड़ के कारण, जनता के सहयोग के कारण यह कार्यक्रम बहुत सफल हुआ। इसके लिए मैं समस्त समाज को, durg bhilai की महिलाओं को, माताओं को, बहनों को और छोटे बच्चों को और अपने भाइयों और पुरुषों सबको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। धन्यवाद। मैं डॉक्टर विभा सिंह, धन्यवाद।
इस बार लोकतंत्र के महापर्व में हिस्सा लेने के लिए सर्व समाज सामने आकर एक दूसरे को प्रोत्साहित कर रहा है और जागरूकता फैला रहा है कि लोकतंत्र के महापर्व में सभी की भागीदारी जरूरी है। ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.